So students, NEET exam जो आप लोग दिए हो और ऐसे काफ़ी सारे सोशल मीडिया में न्यूज़ आ रहा था कि नीट एग्ज़ाम फिर से क्या हो, होगा। supreme court में भी पीआईएल फाइल हुआ था, तो supreme court ये बताया था कि रिजल्ट्स तो पब्लिश किया जाएगा, पर जो इन्वेस्टिगेशन है या जो भी सुनवाई है वो समर वेकेशन के बाद होगा। तो उसको लेके सोशल मीडिया में इतना सारा न्यूज़, इतना सारा आर्टिकल्स आ रहा है, तो उसको लेके एनटीए एक क्लैरिफिकेशन दिया है, ऑफिशियल क्लैरिफिकेशन दिया है। इधर आप देख रहे हो press release regarding the NEET UG 2024 post circulating on social media six May 2024। तो आ, इसको लेके ये प्रेस रिलीज आया है। आ, ये आप देख पा रहे हो official press release. This is regarding the post circulating on social media platforms regarding NEET 2024 examination held on 5th May 2024, wherein a perception is being created that question paper got leaked before the commencement of the examination. तो बहुत सारा सोशल मीडिया में यही एलिगेशंस है कि क्वेश्चन paper leak हो गया है और बच्चों का कुछ सेंटर्स में उन लोगों को क्वेश्चन पेपर मिल गया था, इसीलिए री एग्ज़ाम होना चाहिए। जो बच्चे अभी सेफ मार्क्स में है, लेट से अच्छा मार्क्स 700, 680, 90 का प्लस है, उन लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि उन लोगों को एक गवर्नमेंट सीट मिल जाए, तो वो लोग चाह रहे हैं कि एग्ज़ाम ना हो। लेकिन कुछ बच्चे जो थोड़ा सा कम है, 20-30 मार्क्स कम है, या उन लोगों को लग रहा है शायद कुछ सीट्स ये paper leak की वजह से उन बच्चे क्रैक कर लेंगे, तो उन लोगों का परसेंटेज, उन लोगों का सेफ साइड में प्रॉब्लम होगा, तो वो लोग सोच रहे हैं कि नीट एग्ज़ाम दोबारा होना चाहिए। तो देखिए paper leak होगा, हुआ होगा तो डेफिनेटली होना चाहिए, क्योंकि ये बच्चों का भविष्य का है, फ्यूचर डॉक्टर का सवाल है। किसको डॉक्टर मेडिकल ऐसे ऐसे करके पास कर लेगा और कुछ अच्छा आता ही नहीं है, तो इंडिया में ऐसा नहीं होना चाहिए। तो डेफिनेटली वो सेंटर्स में री एग्ज़ाम हो या वो स्टेट में हो या उसमें प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन ज़रूर हो, क्योंकि बहुत नंबर भी बहुत ज़्यादा है, 24 लाख 26 लाख बच्चे एग्ज़ाम दिए हैं ऑल इंडिया, तो फिर से कंडक्ट कराना it's a huge task for NTA also. तो इस, इसको देख के supreme court ये डिसीजन लिया है। तो नीट एनटीए का क्या कहना है और थोड़ा डिटेल में देखते हैं। एनटीए का यही कहना है कि NEET 2024 has been conducted successfully by NTA across 4050 centre, 4700 centre था, five seventy one cities and 14 cities abroad on fifth May. चौदह ठो ऐसे भी बाहर विदेश में भी, फॉरेन में भी नीट का सेंटर्स था। It has been ascertained that NTA's security protocols and standard operating procedures uh, that social media posts pointing towards any paper leak are completely baseless and without any ground. देखो, मैं नीट का एक बार डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट था तो मुझे पता है क्या प्रोसीड्योर है। जो बॉक्स आता है, क्वेश्चन पेपर आता है सेंटर में, तो उसमें क्या है ना, एक लॉक लगता है, सिक्योरिटी लॉक, और वो उसी टाइम पे दो बजे ही वो एक डिजिटल लॉक है उसको खोला जाता है, और वो भी स्कूल का प्रिंसिपल जो एक ऑब्जर्वर आते हैं बाहर से उनके सामने, और स्कूल का जो सुपरिटेंडेंट रहते हैं, डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट, इन सारे तीन चार लोग, उसके साथ साथ दो बच्चों भी रहते हैं जो सेंटर का ना, दो बच्चों किसी भी आर्बिट्ररी रूम से हम लोग दो बच्चों को बुलाते हैं और दो बच्चे उसके सामने रहते हैं। उसके बाद उसी टाइम पे वो डिजी डिजिटल लॉक जो है वही दो बजे में ही, दो बजे सपोज दो तीस को एग्जाम स्टार्ट हो रहा है या दो पे स्टार्ट हो रहा है, तो वन फोर्टी फाइव जो भी टाइम दिया जाता है ऑल इंडिया उसी टाइम पे ही वो डिजी लॉकर से क्वेश्चन खोलेगा, उससे पहले नहीं खुल पाएगा। तो ये काफ़ी सेफ्टी रहता है। आप बॉक्स तोड़ दोगे तो अलग मैटर है, लेकिन वो भी तोड़ दोगे तो आप पहले से ही उन लोगों को डिटेक्ट कर जाए किया जाए मतलब हो जाएगा। उसको भी आपको एक ऐप है उसमें डिटेल मॉनिटरिंग होगा, उसको फ़ोटो वीडियोस ऐसे देना पड़ता है। तो इसे बहुत सिक्योर मामला है, इसको इतना इजी तो पॉसिबल नहीं है। तो ये चीज़ है कि कि नो क्वेश्चन पेपर आता है ऐसे दिया दे दिया जाता है, किसी के पास रहता है, ऐसे नहीं, सिक्योर बॉक्स में आता है। To put rumors to rest, uh, it is also stated that every single question paper has been accounted for. Uh, further, it is uh, to be noted that after the gates of the examination centers are closed, no one from outside permitted to access inside the halls uh, which are under CCTV surveillance. तो CCTV surveillance रहता है। इवन दो इनविजिलेटर्स जो हम uh, जो हम लोग ड्यूटी में रहते हैं, हम लोग का मोबाइल सबमिट करना पड़ता है, मोबाइल भी नहीं रख सकते कि किसी को क्वेश्चन पेपर फ़ोटो उठा के बाहर भेज दिए, ऐसे भी संभव नहीं होता है। इवन आप लोगों को पता है नीट का क्या रूल है, जो साइंस टीचर होते हैं, सपोज मैं फिजिक्स टीचर हूँ तो मैं फिजिक्स का आ, मैं ड्यूटी नहीं कर सकता हूँ, इतना सारा प्रोटोकॉल्स है। मैं क्योंकि शायद मेरा कोई और मैं मुझे पहले से ही डिक्लेयर करना पड़ता है कि मेरा कोई रिलेटिव्स एग्जाम नहीं दे रहे हैं वो सेंटर में, नहीं तो मैं नीट का इन्विजिलेशन ड्यूटी भी नहीं कर पाऊँगा। ऐसे बहुत सारा प्रोटोकॉल्स है एनटीए के तरफ से। As mentioned in yesterday NTA press release, there was uh, one incident at a center in Sawai Madhopur, Rajasthan. तो सवाई माधोपुर में भी मैं एक स्कूल में काम uh, किया हूँ, uh, कुछ छोटा सा पीरियड के लिए, दो तीन महीने के लिए काम किया हूँ। तो Rajasthan, where some of the students uh, forcibly took away the question paper before the conclusion of the examination. तो एग्ज़ाम रूल यही रहता है कि एग्ज़ाम कंक्लूड हो, एग्ज़ाम कंक्लूजन के बाद आ, सारे सारे लोगों का पूरा जो आपका आंसर स्क्रिप्ट ये ओ एम आर सब करेक्शन ले लिया जाए, उसके बाद आप निकल सकते हो। लेकिन एग्ज़ाम से पहले जो पाँच बीस है, पाँच बीस से पहले किसी को भी बाहर अलाउड नहीं है। लेकिन ऐसा कुछ हुआ है जिसमें कुछ बच्चे क्वेश्चन पेपर एग्ज़ाम ख़त्म होने से पहले, मान लीजिए उन लोगों को कुछ आता नहीं है, वो लोग कॉन्फिडेंस चलो तीन घंटा बीस मिनट कौन बैठेगा, निकल जाते हैं, ज़बरदस्ती निकल गए हैं, तो ये भी हो सकता है। जो हम एनटीए को बिलीव करेंगे तो उसका तो केस सुनवाई होगा, उसका supreme court में डिसीजन होगा, इन्वेस्टिगेशन प्रॉपर होनी है। तो एक picture of question paper being linked to alleged incident of paper leak which is mischievous and uh, pre preposterous. As mentioned in para 2, there uh, is no way any external person or agency can uh, access the center once the examination started. तो भले ही सपोज कोई दो बच्चे क्वेश्चन पेपर लेके बाहर निकल गए और वो लोग क्या किए ना, सपोज एग्जाम पाँच बीस को ख़त्म होता है, सपोज मैं चार बीस को, को निकल गया और क्वेश्चन पेपर फोटो उठा के सोशल मीडिया में वायरल कर दिया, एग्जाम ख़त्म नहीं हुआ, क्वेश्चन पेपर कहाँ से मिल रहा है? ये सवाल है ना, यही तो सवाल है। तो ये सवाल है तो कुछ बच्चे सपोज भी बाहर निकल गए और क्वेश्चन पेपर को कर दिए कि हमें पहले से ही क्वेश्चन मिला हुआ था टू डिफेम एनटीए और they wanted that exam should be reconducted, ऐसे उन लोगों का सोच में कुछ भी हो बाहर निकल गए तो वो बच्चों का कुछ फ़ायदा ही नहीं है। आप कोई भी इसका सोल्यूशन बनाए तो अंदर कैसे भेजेगा, it's not possible ना, ये हाई सिक्योर मैटर है। फिर भी इसका इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए, कुछ हुआ होगा तो ज़रूर, कोई भी क्राइम होता है तो इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए। A picture of the question paper being linked to alleged incident of paper leak, which is mischievous and pros, uh, preposterous, uh, as mentioned in para 2, there is no way any external person. All the other photographs of the question paper circulating in social media, ha media has no relation to the actual examination question paper which has been administered. कुछ गलत क्वेश्चन पेपर भी सर्कुलेट हो रहा है, ऐसे एनटीए का बोलना है। Having mentioned above, there has been cases uh, of malpractice and uh, impersonation, impersonation uh, where strict action has been taken uh, on impersonators और कैंडिडेट्स. जो ये गलत काम किया है वो माल प्रैक्टिस का केस उसके ऊपर ये किया जा रहा है। In addition to the above, NTA conducts post exam data analysis to detect cases of unfair means. Action on UFM cases is taken as per the extant rules. तो पोस्ट एग्जाम डाटा एनालिसिस होता है। मान लीजिए कोई एक सेंटर में एक ही रूम में सारे बच्चे सारे कुछ कर दिया है तो ये तो डाउटफुल केस है, ये पोस्ट एग्जाम एनालिसिस होता है इस टाइप का केस। सपोज एक रूम में सारे बच्चों का एमसीक्यू करेक्ट हो गया, मान लीजिए एक नॉर्मल एग्जाम हो रहा है, तो आपको क्या कर रहे हैं, तो आपको डाउट हो गया कि ये बच्चे का कुछ एक जन आंसर किया है, सबको सप्लाई कर दिया, कुछ ना कुछ माल प्रैक्टिस केसेस हुआ है, तो इस सबको भी एनालिसिस किया जाता है।
Which includes uh, EFM cases is taken as per the extant, extant rules, uh, which includes cancellation of candidature and uh, debarment from the future examination. तो फ्यूचर एग्जामिनेशन में उसको बैठने नहीं दिया जाएगा, ऐसा एनटीए का बोलना है। The NEET UG 2024 so record high registration this year, 24 lakhs students registering, the highest ever uh, within the 10 lakhs male and 13 lakhs female. तो 10 लाख मेल स्टूडेंट एग्जाम दे रहे हैं और 13 लाख फीमेल स्टूडेंट्स एग्जाम दे रहे हैं। This increase was facilitated by opting several smaller cities as the center. तो बहुत सारा छोटा सेंटर को भी लेना पड़ेगा इतना स्टूडेंट को एकोमोडेट एक साथ करने के लिए, specially north east apart from Puducherry, Jammu Kashmir and other states. Despite the challenges, NEET 2024 operation involved more than 600 centers coordinators at city levels, 5000 plus center superintendents and staff pan India with 4800 schools roped for the process. तो इतना सारा लोगों को इन्वॉल्व करके काम करना पड़ता है। In the light of the above, candidates and parents, teachers and all the concerns are required not to pay heed such rumors and concentrate on forthcoming examination. तो ये सर र्यूमर को आप दिमाग से हटा दीजिए और फोर्थकमिंग, तो इसका मतलब वही हो रहा है कि देखा जाएगा supreme court पर रिजल्ट्स निकलेगा और एनटीए का ही कहना है कुछ गलत नहीं हुआ है। और कुछ बच्चे जो एक सेंटर सवाई माधोपुर से राजस्थान के वो ऐसे काम किए हैं, एग्जाम से पहले फोर्सफुली निकल गए हैं, उन लोगों के बारे में एक्शन लिया जाएगा और वो क्वेश्चन जो भी बाहर गया है उसका आंसर या और कोई आदमी अंदर घुसने का प्रोविज़न नहीं है। तो चलो ये था एनटीए का क्लैरिफिकेशन। आप क्या सोचते हो ये मैटर को लेकर, ज़रूर कमेंट कीजिएगा। आप एग्ज़ाम दिए हो, नीट एग्ज़ाम दिए हो और आपका क्या प्लानिंग है, आप क्या सोच रहे हो इस मैटर को लेकर, एग्ज़ाम री एग्ज़ाम होना चाहिए नहीं होना चाहिए, और एनटीए का ये स्टेटमेंट आपको कितना दूर जस्टिफाई लग रहा है, सेटिस्फाइड लग रहा है, ज़रूर कमेंट कीजिएगा। See you in the next video. If any updates comes from the Supreme Court or anything, uh, any updates comes from the NEET, we'll definitely discuss with you. See you in the next video.